ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना YouTube Channel पर। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र में ग्रहों के राशि परिवर्तन को बेहद ही महत्वपूर्ण माना जाता है। ग्रहों के राशि परिवर्तन का सभी बारह राशियों पर प्रभाव पड़ता है। फरवरी में मंगल, बुध, शनि, शुक्र और सूर्य की चार बदलने जा रही हैं। एक फरवरी को बुध मकर राशि में प्रवेश करेंगे, ग्यारह फरवरी को शनि कुंभ राशि में अस्त हो जाएंगे, बारह फरवरी को शुक्र मकर राशि में प्रवेश करेंगे, तेरह फरवरी को सूर्य कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे, बीस फरवरी को बुध कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे। मंगल, बुध, शनि और सूर्य की चार बदलने से कुछ राशि वालों का भाग्य बदलने वाला है, यानी चार चार ग्रहण का राशि परिवर्तन होने वाला है। ग्यारह फरवरी को शनि कुंभ राशि में अस्त हो जाएंगे, बारह फरवरी को शुक्र मकर राशि में प्रवेश करेंगे पहला, तेरह फरवरी को सूर्य कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे, बीस फरवरी को बुध कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे। तो ये इतने बड़े योग बन रहे हैं। एक फरवरी को बुध मकर राशि में प्रवेश करेंगे, यानी एक बार एक महीने में ग्रहण की स्थिति कितनी बदलेगी, तो इनका प्रभाव सभी राशि वालों पर होने वाला है। मेष राशि, कार्यों में सफलता मिलेगी, धन लाभ होगा, जिससे आर्थिक पक्ष मजबूत होगा, दाम्पत्य जीवन सुख में रहेगा, भाग्य का साथ मिलेगा, भगवान शंकर की विशेष कृपा रहेगी, पुत्र धन प्राप्ति का योग बनेगा। वृषभ राशि, आपका मान सम्मान बढ़ेगा, घर में सुख समृद्धि आएगी। व्यापार और नौकरी के लिहाज से यह महीना आपके लिए बेहद ही शुभ रहने वाला है। मानसिक शांति मिलेगी, आर्थिक समस्याओं से छुटकारा मिलेगा। और दोस्तों एक चीज़ और बता दूं, पुत्रदा एकादशी से ही ये समय बदल जाएगा आपका, बहुत ही अच्छा योग बन रहा है। फरवरी का महीना तो शुभ रहेगा ही, लेकिन पुत्रदा एकादशी के दिन से ही आपका भाग्य बदलना शुरू हो जाएगा। तो पहली थी मेष राशि, दूसरे वृषभ राशि। परिवार के सदस्यों के साथ समय व्यतीत करें, साथ ही कार्यों में सफलता आपको मिलेगी, मेहनत करोगे उसका फल मिलेगा, आर्थिक समस्याओं से छुटकारा मिलेगा। अगली जो राशि है वह है आपकी मिथुन राशि। नौकरी बदलने का विचार कर रहे हैं, व्यापार में लाभ के योग बनेंगे, कार्यों में सफलता मिलेगी, धन लाभ होने के योग बन रहे हैं, नौकरी और व्यापार में तरक्की के योग बन रहे हैं। जीवन साथी के साथ समय व्यतीत करें, पुत्र धन का आपका योग बना हुआ है, समय आपके लिए बेहद ही शुभ रहने वाला है। तो पहली मेष राशि, दूसरी वृषभ राशि, तीसरी मिथुन राशि, चौथी है सिंह राशि। धन लाभ के योग बन चुके हैं, नौकरी और व्यापार में अच्छी खासी तरक्की मिलेगी। क्रोध को अपने वश में रखना है, जल्दबाजी में कोई भी कार्य ना करें, सफलताएं आपको बहुत ज़्यादा मिलने वाली हैं।
अगली जो राशि है वह है तुला राशि। तुला राशि वालों को बहुत लाभ मिलने वाला है। धन का लाभ है, संतान का लाभ है, मान सम्मान बढ़ेगा, पद प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। उसके बाद वृश्चिक राशि, नौकरी में तरक्की मिल सकती है, कोई नया प्रोजेक्ट हाथ लग सकता है, परिवार का माहौल अच्छा रहेगा। नौकरी और व्यापार के लिए समय आपके लिए वरदान के बराबर है। आपके वैवाहिक जीवन में भी आनंद आने वाला है। धनुराशि, धनुराशि वालों का योग बहुत ही अच्छा है। कार्य क्षेत्र में खुशखबरी मिलेगी, भाग्य का साथ मिलेगा, दाम्पत्य जीवन सुख में रहेगा, कार्यों में सफलता मिलेगी, संतान का सुख मिलेगा, योग बहुत ही अच्छा है। कुंभ राशि, कुंभ राशि वालों के लिए समय बेहद ही शुभ रहने वाला है। कुंभ राशि वालों के लिए समय बहुत ही अच्छा रहेगा। संतान का योग है, धन का योग है, व्यापार अच्छा चलेगा, वाहन आदि मकान आदि का सुख आपको प्राप्त होगा। तो ये राशियां हैं जो बहुत ही भाग्यशाली रहने वाली हैं, इनका योग बहुत ही अच्छा है। आने वाला समय आपके लिए खुशियों भरा रहेगा। पहली मेष राशि, दूसरी वृषभ राशि, तीसरी मिथुन राशि, चौथी है सिंह राशि, पांचवी है तुला राशि, छठी है वृश्चिक राशि, सातवीं है धनु राशि, आठवीं है कुंभ राशि। तो ये आठ राशियां हैं जो बहुत ही ज़्यादा भाग्यशाली रहने वाली हैं, जिनका योग बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। तो आने वाला समय आपके लिए खुशियां भरा रहे। ओम नमः शिवाय।